नमस्ते मेरा नाम प्रतीक्षा है और आप देख रहे हैं ललन टॉप भारत और पाकिस्तान के बीच एक बार फिर 2003 के संगर्ष विराम समझोते यानि सीस्वार अग्रीमेंट ऑफ 2003 का सम्मान करने पर सहमती बनी है दोनों देशों के सैन्यभियान महानिदेशकों यानि DGMOs ने संयुक्त बयान जारी कर इस समझोते का पालन करने की होशना की है इसमें कहा गया है कि दोनों देशों के DGMO इस बात पर भी सहमत हुए है कि कोई मसला उटने पर भी सैयम बरकरार रखा जाएगा बयान के मताबिक अधिकारियों के बीच होटलाइन संपर्क तथास्तानिय कमांडरों की फ्लाग नीटिंग के जरिए मसलों का हल निकाला जाएगा 1997 में इंद्र कुमार गुजराल देश के प्रधानमंत्री बने प्रधानमंत्री बनते ही उन्होंने पडोसी देशों के साथ संबन सुधारने की पहल तेज कर दी उनकी इस पहल को गुजराल डॉक्ट्राइन का नाम दिया गया अगले बरस इंद्र कुमार गुज्राल की जगे अटल भिहारी वाचपई आ गए उन्हों ने भी पड़ोसी देशों खासकर पाकिस्तान के साथ दिपक्षिय सम्मंदों को सुधारने की गुज्राल सरकार की पहल को जारी रखा इसी के तहट वाचपई ने 1999 में लहोर बस्यात्रा की थी तब एक साजा गोश्रा पत्र जारी किया गया था इसमें तमाम विवदास्पद मुद्दों को ठंडे वस्ते में डाल कर आपसी सहयोग बढ़ाने पर बल देने की बात कही गई थी लेकिन तीन महीने बाद ही पाकिस्तान की सेना ने कारगिल में घुसपैट कर दी और शांती प्रक्रिया पट्री से उतर गई अक्टूबर 1999 आते आते पाकिस्तान में लोकतंत्र का गला घोट कर जनरल परवेज मुशर्रफ ने सैनिक सरकार बना ली इसके बाद शांती प्रक्रिया बहाल हो पाना लगभग असंभव हो गया फिर भी 2001 में प्रधान मंत्री वाजपई ने पाकिस्तान के साथ द्युपक्षिय सही उग बढ़ाने की एक तरफा पहल की जनरल मुशर्रफ को शांती वारता के लिए अगरा बुलाया गया लेकिन वो प्रक्रिया भी पच्री से उतर गई फिर उसी साल दिसंबर में भारतिय संसत पर हमला हो गया इसके बाद बादचीत की रही सही संभावना भी समाप्त हो गई इसके बाद 2002 में दिखावे के लिए ही सही मुशर्रफ ने पाकिस्तान में चुनाओ करवा दिये उन्होंने मीर जफरुलाह खान जमाली के नेत्रित्व में सैनिक शासन के हस्तक शेप वाली एक डमी सरकार बनवा दी फिर उसके बाद डिप्लोमेटिक लेवल पर बाचीत की प्रक्रिया शुरू की नवंबर 2003 में रमजान का पवित्र महीना चल रहा था और उसी दरमयान 22 नवंबर को पाकिस्तान के प्रधान मंतरी मीर जफरुलाह खान जमाली ने रमजान के पवित्र महीने की दुहाई देते हुए एक तरफा सीस फायर का एलान कर दिया था भारत के लिए इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती थी क्योंकि अब तक तो वही शांती बहाली के लिए पहल करता आया था लिहाजा भारत ने जमाली की एक तरफा गोशना का स्वागत किया इसके बाद दोनों देशों के सैन एवं विदेश मंतराले के अधिकारियों के बीट बातचीट शुरू हुई और इस पर सहमती बन गई कि कोई भी एक दूसरे पर गोली नहीं चलाएगा एवं सीमा या लाइन ओफ कंट्रोल पर किसी भी परिस्तिती में बातचीट के जरीए मसला हल करने की कोशिश की जाएगी 24 और 25 नवंबर 2003 के दर्मयानी रात भारती विदेश मंतराले के प्रवक्ता नवतेच सरना ने इस संघर्ष विराम समझोते की घोशना की और अगले दिन पाकिस्तानी सेना प्रवक्ता मेजर जनरल शौकत सुल्तान ने इस समझोते की पुष्टी की थी इसके बाद 3 साल तक तो सब कुछ ठीक ठाक चला लेकिन 2006 से पाकिस्तानी सेनिकों ने कश्मीर में नियंतरड रेखा पर फिर गोली बारी शुरू कर दी सीसफायर का उललंगन पाकिस्तान की तरफ से ही हुआ था 2015 में भारतिय सेना की तरफ से फिर कोशिश हुई कि 2003 के समझोते का पालन किया जाए इसके लिए दोनों देशों के सैन अधिकारियों की बैठके भी हुई लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ सिर्फ 2020 में ही पाकिस्तान की तरफ से 5,246 बार संगर्श्विराम समझोते का उललंगन कर फायरिंग की गई उरी पठान कोट और पुलवाह समेत कई बड़े हमले हुए इसके बावजूद अब एक बार फिर उम्मीद की जा रही है कि इस बार पाकिस्तान संगर्श्विराम समझोते का पालन करेगा आखिर उम्मीद पर ही दुनिया कायम है कैसी लगी आपको ये जानकारी आप क्या राय रखते हैं इस पर कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ये जानकारी आपके लिए लाय थे अभिशेक मेरा नाम प्रतीक्षा है देखते रहें लललन टॉप शुक्रिया